नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो ग्रुप डी के लिए एक और बहुत ही शानदार मॉक टेस्ट में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम फरवरी 2022 में जो आपके ग्रुप डी का एग्जाम प्रस्तावित है उसके लिए Gk, जीएस और करंट अफेयर सेक्शन से एक और मॉक टेस्ट को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इससे पहले जो मॉक टेस्ट हम लोग डिस्कस कर चुके हैं उनकी लिंक आपको आई बटन पर मिलेगी, तो वहां से आप लोग उन वीडियोज को भी देख सकते हैं। वीडियो की हम लोग शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि दिसंबर हमारा जा ही रहा है, बस सिर्फ दो ही दिन बचे हैं। तो Unacademy के ऊपर इस समय बहुत ही शानदार ऑफर चल रहा है। जैसे कि अगर आप लोग SSC का 12 महीने का कोर्स लेते हैं तो आपको 4 महीने का, 24 महीने का कोर्स लेते हैं तो 8 महीने का जो कोर्स है वो बिल्कुल फ्री मिलेगा। अगर आप रेलवे को, रेलवे कैटेगरी में इस समय कोर्स लेना चाहते हैं तो आप 1300 से 1400 रुपये में यहाँ पर पूरे 3 महीने का कोर्स ले सकते हैं और ग्रुप डी के साथ साथ N T P C C B T two की तैयारी उसी एक सिंगल कोर्स में कर सकते हैं। उसी प्रकार से अगर हम लोग SSC की बात करें तो सिर्फ एक ही कोर्स में आप लोग C G L, C H S L, M T S का एग्जाम हो गया, सी पी ओ का हो गया, जी डी का हो गया, इन सारे एग्जाम की तैयारी आप लोग कर सकते हैं। तो अगर आपको Unacademy के ऊपर कोई भी कोर्स खरीदना है, चाहे वह किसी भी कैटेगरी का हो, तो आप लोग मुझसे इस नंबर के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं और Unacademy के किसी भी कोर्स पर आप 25 से 30% तक का Discount भी प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा Unacademy पर मेरी लाइव क्लासेस भी होती हैं, तो नीचे आपको मेरी प्रोफाइल का लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करिए और 1 जनवरी से आप मेरी सारी लाइव क्लासेस में जुड़ सकते हैं और वहां पर लाइव टेस्ट भी दे सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग इस वीडियो की करते हैं शुरुआत। पहला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी धातु हवा में नम कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करती है और धीरे-धीरे अपनी चमकदार भूरी सतह को खो देती है और हरे रंग का आवरण प्राप्त करती है। तो ध्यान रखिएगा, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये हमारी जो धातु है इसका नाम होता है कॉपर, यानी कि तांबा नाम है। तो ऑप्शन फिलहाल डी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं कि हमारे पास में यहाँ पर है कॉपर, ये आपके कार्बन डाइऑक्साइड, आपकी ऑक्सीजन और पानी के साथ में अपक्रिया करती है। तो इस प्रकार से एक बेसिक कॉपर कार्बोनेट बनाती है जो कि हरे रंग का होता है, इसीलिए यहाँ पर ये अपनी भूरी सतह को खो देती है। तो ध्यान रखिएगा, ऑप्शन फिलहाल डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा दुर्बल विद्युत अपघट्य है। दुर्बल विद्युत अपघट्य की बात करें, यानी कि बात हो रही है वीक इलेक्ट्रोलाइट की, तो आप लोग आसानी से देख सकते हैं कि जो हमारा इथेनोइक अम्ल होता है ये आपका होगा वीक इलेक्ट्रोलाइट। देखिए जो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होते हैं वो पानी में बहुत ही आसानी से आपके आयन दे देते हैं, लेकिन जो वीक होते हैं वो अपने आयन में नहीं टूटते हैं पानी में। तो ऑप्शन यहाँ पर सी इथेनोइक अम्ल हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि पौधों में सेपल्स के समूह को क्या कहा जाता है। तो पौधों में अगर हम लोग सेपल्स की बात करते हैं तो इसका जो पूरा समूह होता है इसे हम लोग कहते हैं बाह्य दलपुंज। क्या कहेंगे? बाह्य दलपुंज कहेंगे। ये आप लोग देख सकते हैं। देखिए ध्यान रखिएगा, ये जो आपके पौधे के अंदर जो हमारा महकने वाला भाग होता है, ये जो रंगीन वाला पार्ट आप देखते हैं, इसको हम लोग कहते हैं पेटल्स। ठीक है, तो पेटल्स की अगर हम लोग बात करें तो जितना भी आपका यहाँ पर पेटल्स का समूह होता है इसे तो हम लोग कहते हैं कैलिक्स, लेकिन हाँ पेटल के भाग को हम लोग कहते हैं कोरोला। लेकिन जो आपके पौधों का यहाँ पर बाह्य आवरण होता है इसे आप लोग देख सकते हैं, इसे हम लोग मुख्य रूप से सेपल्स कहते हैं। और ये जो पूरे सेपल्स का समूह होता है इसे हम लोग कहते हैं कैलिक्स। तो ध्यान रखिएगा, सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि आरबीआई ने चेक से होने वाली धोखाधड़ी को रोकने के लिए पिछले साल किस नाम से एक सुविधा की शुरुआत की थी? तो इस सुविधा का नाम था पॉजिटिव पे। फिलहाल ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा कि पाँच हज़ार रुपये या उससे अधिक मूल्य के अगर चेक हैं उनका भुगतान आपको करवाना है, तो इसी के लिए पॉजिटिव पे सुविधा की शुरुआत हुई थी। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि संविधान सभा के सदस्यों ने डैश डैश को भारतीय संविधान के ऊपर हस्ताक्षर किए थे। तो ध्यान रखेंगे, ये जो हस्ताक्षर हुआ था ये 24 जनवरी 1950 को हुआ था। कब? 24 जनवरी 1950 को हमारे संविधान सभा के सारे सदस्यों ने इस पर हस्ताक्षर किया था और 26 जनवरी 1950 को ये लागू हो जाता है। तो फिलहाल डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि कीटों को खाने वाले जो पौधे होते हैं ये किस तत्व की कमी वाले मिट्टी में उगते हैं? तो आप सभी को पता होगा। तो ध्यान रखिएगा, ऐसी जो हमारी मिट्टी होती है उसमें नाइट्रोजन की कमी होती है, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो आपको यहाँ पर चारों ऑप्शन ध्यान से पढ़ने होंगे और ये आपके ग्रुप डी में पूछा गया प्रश्न है। तो कई बार लोगों को लगता है कि इस प्रकार के थोड़े से लंबे चौड़े प्रश्न ग्रुप डी में नहीं आते हैं, तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं ये आपके ग्रुप डी का प्रश्न है। हालांकि काफ़ी सिंपल है। यहाँ पर फिलहाल ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट, यानी कि जो वक्रता त्रिज्या होती है ये फोकस लंबाई के दोगुने के बराबर होती है। ऑप्शन डी होगा यहाँ पर करेक्ट। तो देख सकते हैं यहाँ से आपकी ये फोकस लंबाई होती है, ये वक्रता त्रिज्या होती है, तो इसकी दूरी होती है टू आर, यानी कि इसकी डबल हो जाएगी। ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि कपड़ा मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार भारत में निम्न में से कौन सा राज्य है जो कि 2017-18 में जूट का प्रमुख उत्पादक राज्य रहा था? अब ऐसे तो आप सभी को पता होगा कि जूट का जो सबसे ज़्यादा उत्पादन है वो हमारे देश में पश्चिम बंगाल करता है, लेकिन अगर हम लोग सबसे ज़्यादा की बात करें तो सबसे ज़्यादा आपके पश्चिम बंगाल के बाद में सेकंड नंबर पर होता है बिहार में। तो यहाँ पर ऑप्शन फिलहाल हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं वेस्ट बंगाल सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन करता है, उसके बाद में सेकंड पर आता है बिहार, तीसरे पे आता है असम।
तो सी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि सामिया इमाद फारूकी निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो ये प्रश्न वैसे सी एच एस एल में पूछा गया था, लेकिन मैंने प्रश्न को इसलिए शामिल कर लिया क्योंकि आप सभी को ये पता होना चाहिए कि ग्रुप डी में जो हमारे प्रमुख खिलाड़ी हैं खेलों से जुड़े हुए, उनके नाम बहुत पूछे जाते हैं। तो सामिया इमाद फारूकी की बात करें, ये बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं। ऑप्शन यहाँ पर फिलहाल ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि 36 किलोमीटर पर घंटे की चाल से गतिमान 2 किलोग्राम द्रव्यमान की एक धात्विक गेंद 3 किलोग्राम द्रव्यमान की एक स्थिर गेंद से टकरा जाती है। यदि टकराने के बाद दोनों गेंदें साथ में आगे बढ़ती हैं तो टकराने के बाद गतिज ऊर्जा में हुई हानि कितनी होगी? देखिए, ये बहुत ही शानदार न्यूमेरिकल है और ऐसे प्रश्नों में अगर आपको फार्मूला पता है तो आप लोग बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। देखिए, जब भी आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करना हो तो सबसे पहले देखिए कि आपको क्या-क्या चीज़ें दी गई हैं। जैसे कि यहाँ पर वेलोसिटी है, द्रव्यमान है, फिर यहाँ पर आपको द्रव्यमान दिया गया है, यहाँ पर वेलोसिटी आपको निकालना है। तो आप लोग जब एक बार वेलोसिटी निकाल लेंगे, उसके बाद में यहाँ पर जो गतिज ऊर्जा है दोनों समय की, उसे आप काउंट करेंगे और फिर आप लोग देखेंगे कि कितनी गतिज ऊर्जा की हानि हुई है। तो ये सिंपल सा फार्मूला है, सी होगा यहाँ पर करेक्ट। देख सकते हैं, जैसे हम लोग पहले कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम का फार्मूला लगाएंगे, यानी कि M one B one plus M two B two equal to M one plus M two into V. V V क्यों होगा? क्योंकि आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि टकराने के बाद में दोनों गेंदें एक साथ आगे बढ़ती हैं, यानी कि दोनों की वेलोसिटी सेम होगी। आपको बी यहाँ से मिल जाएगा, बी हो जाएगा 4 मीटर पर सेकंड। तो आप लोग पहले इनिशियल एनर्जी निकालेंगे, फिर फाइनल एनर्जी निकालेंगे और उसके बाद में लॉस ऑफ एनर्जी यहाँ से आपको डिफरेंस से मिल जाएगा। तो 60 जूल फिलहाल सी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि यदि एक हवाई जहाज 4000 मीटर की दूरी तय करता है, वह किया गया कार्य 2000 जूल है, तो लागू किया गया बल ज्ञात करिए। बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है। देखिए, आपको यहाँ पर दूरी दी गई है, आपको कार्य दिया गया है, बल निकालना है, तो बस आप लोग 2000 में 4000 से डिवाइड करेंगे, आंसर आपका आ जाएगा 50 न्यूटन। कितना? 50 न्यूटन। तो बी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अगस्त और सितंबर के महीनों में जो सर्प नौका दौड़ है, ये निम्न में से किस राज्य में आयोजित की जाती है? तो सर्प नौका दौड़ की बात करें, ये हमारे केरल राज्य में होता है। ऑप्शन यहाँ पर फिलहाल बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि रॉकेट इंजन का परीक्षण करने वाली कौन सी कंपनी भारत की निजी क्षेत्र की पहली कंपनी बनी है? तो ध्यान रखिएगा, इस कंपनी का नाम है स्काई रूट एरो स्पेस। क्या नाम है? स्काई रूट एरो स्पेस इसका नाम है। तो फिलहाल के लिए ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है, Indian parliamentary diplomacy speakers perspective पुस्तक के लेखक या लेखिका कौन है? नाम से ही आप लोग समझ सकते हैं कि हमारे लोकसभा के किसी स्पीकर ने इसको लिखा होगा। इसे लिखा है हमारी लोकसभा की पहली महिला स्पीकर, नाम इनका है मीरा कुमार। तो ध्यान रखेंगे, सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि इनमें से किसे नीला थोथा के नाम से जाना जाता है, यानी कि ब्लू विट्रियोल के नाम से जाना जाता है? तो ये हमारा हो जाता है कॉपर सल्फेट। क्या होता है? कॉपर सल्फेट होता है। ऑप्शन डी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। ये देख सकते हैं ये हमारा कॉपर सल्फेट होता है। चलिए आपके लिए यहाँ पर एक प्रश्न है, नीचे आप में से जो थोड़े होशियार टाइप के लोग होंगे मुझे बताइएगा कि ये जो कॉपर सल्फेट होता है इसमें आपको जल के कितने अणु देखने को मिलेंगे, यानी कि C U S O four dot X H two O, तो एक्स की वैल्यू क्या होगी ये आप नीचे कमेंट में बताएंगे। ये ग्रुप डी में पूछा गया प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि साइटोन को क्या कहा जाता है? तो अगर हम लोग साइटोन की बात कर रहे हैं तो ये हमारी एक पेरिकैरियन सेल्स होती है। क्या होती है? पेरिकैरियन कोशिका होती है। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं कि cyton is the central और cell body of a neuron containing the nucleus and excluding it processes. Cyton is the large part of the fibre of nerve और न्यूरॉन, यानी कि जो हमारे दिमाग में न्यूरॉन सेल होती हैं उन्हीं का एक बड़ा हिस्सा साइटोन होता है और मुख्य रूप से इसमें आपको न्यूक्लियस देखने को मिलेगा। तो ये आपकी जो डेंड्राइट होती हैं उनके थ्रू इलेक्ट्रिक इंपल्स को रिसीव करती हैं। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि बायोगैस संयंत्र से निष्कासित कौन सी गैस ईंधन के रूप में प्रयोग की जाती है? तो मैं आपको पहले भी कई बार बता चुका हूं, इस गैस का नाम है मीथेन। क्या नाम है? इस गैस का नाम है मीथेन। मीथेन के बारे में मैंने आपको बताया था कि चाहे आपका सीएनजी हो, चाहे आपका बायोगैस हो, या फिर धान का खेत हो, या फिर दलदली भूमि हो, या फिर कोयले की खान हो, इन सभी में मीथेन आपको मिल जाएगी। ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि the energy and research institute यानी कि तेरी ने किस शहर में बाढ़ पूर्व चेतावनी प्रणाली यानी कि फ्लड अर्ली वार्निंग सिस्टम को लॉन्च किया था? तो ये लॉन्च किया गया था गुवाहाटी में। ऑप्शन यहाँ पर हमारा डी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि कोट्टक्कल शिवरामन निम्नलिखित में से कौन से शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? तो कोट्टाकल शिवरामन की बात करें, ये हमारे कथकली से जुड़े हुए हैं। ऑप्शन फिलहाल के लिए डी होगा यहाँ पर करेक्ट। ये देख सकते हैं 2010 में इनका निधन हुआ था। ये हमारे केरल राज्य से आते थे, कथकली के ये आपके डांसर थे, तो डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि एक मादा बाघ और एक नर शेर की जो संतान होती है वो आपकी क्या कहलाती है? अब ध्यान आप दीजिएगा, यहाँ पर जो फीमेल है वो टाइगर है, लेकिन जो मेल है वो लायन है, और इससे जो आपकी संतान बनेगी उसका नाम होगा लाइगर। क्या होगा? लाइगर इसका नाम होगा, तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं ये लाइगर है जिसका पापा शेर है, माता इसकी टाइगर है, तो इस प्रकार से जो बच्चा जन्म लेता है उसे हम लोग लाइगर कहते हैं, तो बी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि आवर्त सारणी के ग्रुप 16 में स्थित एक उपधातु कौन सा है? तो अगर हम लोग एक उपधातु की बात करें, ये होता है टेलुरियम। क्या नाम है इसका? टेलुरियम नाम है। तो सी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। तो अच्छे से ध्यान रखिएगा, यहाँ पर जो टेलुरियम होता है ये आपके ग्रुप 16 में स्थित एक उपधातु है। सी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। वैसे अगर हम लोग बात करते हैं टोटल आपके ग्रुप में उपधातु, मतलब पीरियोडिक टेबल में उपधातुओं की, तो इनकी संख्या होती है सात। ये कई बार पूछा जाता है, जरूर ध्यान रखिएगा। ये आप लोग इनके नाम भी देख सकते हैं। तो ऑप्शन फिलहाल सी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर पीएम नरेंद्र मोदी ने इनमें से किसके संरक्षण के लिए प्रोजेक्ट की घोषणा की थी? तो ये जो प्रोजेक्ट है अभी आपके जीडी एग्जाम में भी पूछा गया था, और ये प्रोजेक्ट होगा शेर और डॉल्फिन के लिए। किसके लिए? शेर और डॉल्फिन के लिए। तो ऑप्शन फिलहाल के लिए बी हो जाएगा करेक्ट। तो 2020 में 15 अगस्त के अवसर पर अपने भाषण के दौरान पीएम मोदी के द्वारा इसकी घोषणा की गई थी। वैसे अगर हम लोग डॉल्फिन की बात करें तो आपको पता होना चाहिए ये हमारे यहाँ का राष्ट्रीय जलीय पशु है 2010 से, और इसके अलावा एशियाई जो हमारे शेर हैं उनके लिए भी प्रोजेक्ट शुरू करने की घोषणा की गई है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि पेपारा वन्यजीव अभ्यारण्य आपके कौन से राज्य में स्थित है? तो पेपारा की बात करें ये केरल राज्य में है। ऑप्शन फिलहाल ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो देख सकते हैं केरल में आपको पेपारा मिलेगा, ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसका उपयोग कठोर साबुन बनाए जाने में किया जाता है? तो अगर आपको कठोर साबुन बनाना है तो उसके लिए यूज करते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड का। किसका? NaOH का यूज करते हैं आपके कठोर साबुन में। जबकि अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पर नरम साबुन की, यानी कि जो सॉफ्ट सोप होते हैं उसमें हम लोग यूज करते हैं पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का। तो अच्छे से ध्यान रखिएगा, अगर सोडियम हाइड्रोक्साइड का यूज किया गया है तो हम लोग यहाँ पर हार्ड सोप बना रहे हैं। अगर हमने यहाँ पर KOH का यूज किया है तो इसका मतलब हम लोग सॉफ्ट सोप बना रहे हैं। डी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि परमाणु संरचना का जो प्लम पुडिंग मॉडल है ये किसने दिया था? तो प्लम पुडिंग मॉडल की बात करें ये दिया था थॉम्सन ने। किसने? जे जे थॉम्सन ने दिया था। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। तो देखिए ये इनका मॉडल क्या था, आप लोग देख सकते हैं। इन्होंने इस मॉडल के बारे में 1904 में बताया था और उस दौरान इन्होंने ये बताया था कि इस प्रकार से जो हमारा पूरा एटम होता है वो बिसरा होता है। इसमें जो आप पूरा ये रीजन देख रहे हैं ये पॉजिटिव चार्ज है और इसमें आपको इस प्रकार से छोटे-छोटे इलेक्ट्रॉन तैरते हुए मिलेंगे निगेटिव चार्ज में। तो ध्यान रखिएगा ये इनका मॉडल था ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अगस्त 2020 में एम एस धोनी के साथ किस भारतीय क्रिकेटर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की थी? तो ये जो क्रिकेटर हैं इनका नाम है सुरेश रैना। क्या नाम है? सुरेश रैना इनका नाम है। तो ऑप्शन फिलहाल के लिए सी होगा यहाँ पर करेक्ट। आप सभी को पता होगा कि पिछले साल महेंद्र सिंह धोनी के साथ में सुरेश रैना ने संन्यास लिया था। और महेंद्र सिंह धोनी की बात करें तो ये हमारे भारत के सबसे सफल कप्तानों में से एक है। 2007 का चाहे टी ट्वेंटी विश्व कप हो, 2011 का चाहे पुरुषों वाला विश्व कप हो या 2013 की चैंपियन ट्रॉफी हो, इसमें इन्होंने भारतीय टीम को जीत दिलाई है। तो सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि प्रकाश विद्युत प्रभाव के आविष्कारकर्ता कौन है? अब इस प्रश्न को कई बार लोग गलत करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि इसका जो आविष्कार करता है या जो इसके इन्वेंटर हैं वो आपके आइंस्टीन हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल गलत है। हेनरिक हर्ट महोदय के द्वारा आपके प्रकाश विद्युत प्रभाव के बारे में सबसे पहले बात की गई थी। तो ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, सवाल उठता है तो आइंस्टीन महोदय ने क्या किया था जिसके लिए इनको नोबेल पुरस्कार मिल गया था? तो दरअसल इन्होंने जो आपके प्रकाश वैद्युत प्रभाव है इसकी व्याख्या की थी और इसके इन्होंने तीन नियम दिए थे और इसीलिए इनको मिला था नोबेल पुरस्कार 1921 में। तो ऑप्शन फिलहाल ए होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हीरे की बिक्री में भार की इकाई कैरेट होती है, तो बताइए एक कैरेट कितने के बराबर होता है? तो एक कैरेट की बात करें ये 200 mg के बराबर होता है। कितने के? 200 mg के होता है। तो ऑप्शन फिलहाल के लिए बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन सी जल गैस है? अगर हम लोग जल गैस की बात करते हैं तो ये आपका होता है C O plus H two. क्या होता है? C O plus H two को हम लोग जल गैस के नाम से जानते हैं। चलिए आपके लिए एक प्रश्न है, नीचे कमेंट में आप लोग बताइएगा कि जो प्रोड्यूसर गैस होता है वो आपका कौन सा है। तो प्रोड्यूसर गैस के बारे में आपको नीचे कमेंट में बताना है। अगला प्रश्न है कि चालुक्य राजवंश भारत के डैश डैश भाग का एक प्रमुख साम्राज्य था। तो चालुक्य राजवंश की बात करें, सिंपल सा है, ये दक्षिणी भारत का एक साम्राज्य था। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो पुलाकेशिन प्रथम के द्वारा पाँच ईस्वी के आसपास इसकी स्थापना की गई थी। राजधानी जो इसकी थी वो आपके थी बादामी में। आप सभी को पता होगा बादामी की गुफाएं कर्नाटक में है, तो बादामी में इसकी कैपिटल थी। और आखिरी राजा थे इसके कीर्ति वर्मन सेकंड। ये इसका पूरा रीजन था, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अगस्त 2020 में किस केंद्रीय मंत्रालय ने सृजन पोर्टल लॉन्च किया? तो ये जो सृजन पोर्टल है इसे हमारे रक्षा मंत्रालय ने लॉन्च किया है। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अक्रिय गैसों की इलेक्ट्रॉन बंधुता डैश डैश होती है। तो अगर हम लोग इलेक्ट्रॉन बंधुता की बात करते हैं और वो भी हमारे इनर्ट गैसेज के, तो ध्यान रखिएगा जो इनर्ट गैसेज होती हैं ये आपके पूरी तरीके से होती हैं न्यूट्रल, तो इसीलिए इनकी जो इलेक्ट्रॉन अफिनिटी होगी वो लगभग जीरो के बराबर होती है। तो सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट।
अच्छा, इलेक्ट्रॉन अफिनिटी क्या होती है ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि जब हम लोग किसी भी एटम में इस प्रकार से इलेक्ट्रॉनों को जोड़ते हैं कि जिस से वो एक निगेटिव आयन बना ले, तो उस दौरान जो एनर्जी हमें रिलीज होती है यहाँ पर, उसी को कहा जाता है इलेक्ट्रॉन अफिनिटी। तो सी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। अच्छा, सबसे ज़्यादा जो इलेक्ट्रॉन अफिनिटी है वो आपके पीरियोडिक टेबल में होती है क्लोरीन की, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है कि जो हमारा एल्कीन है इसको पहले हम लोग किस नाम से जानते थे? तो एल्कीन की बात करें, इसे हम लोग पहले ओलेफिन के नाम से जानते थे। ऑप्शन यहाँ पर फिलहाल ए हो जाएगा करेक्ट। तो देख सकते हैं कि जो हमारे एल्कीन्स थे इन्हें हम लोग पहले ओलेफिन कहते थे। रीजन इसका क्या था? क्योंकि यहाँ पर जो हमारी इथीन थी वो सबसे पहले आपके ऑयली प्रोडक्ट से बनाई गई थी और इसीलिए इनको कहा जाता था ओलेफिन। तो ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अलबरूनी किस शासक के साथ में भारत आया था? तो अलबरूनी की बात करें, ये आए थे महमूद गजनवी के साथ में। ऑप्शन यहाँ पर फिलहाल बी हो जाएगा करेक्ट। तो चौदहवीं सेंचुरी के दौरान जो गोल्डन इस्लामिक गोल्डन एज का पीरियड था, उसी समय ये आपके 1017 में महमूद गजनवी के साथ में भारत में आए थे। बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि डैश डैश चींटियों की एजेंसी के द्वारा परागण का वर्णन करता है। तो ध्यान रखिएगा, जो आपके मेल यानी कि पुंकेसर के भाग से जो हमारे परागकण होते हैं ये उड़ करके जो स्त्री केसर पर जाते हैं, इसी को कहा जाता है परागकण। अब देखिए, परागकण जो होता है वो कई तरीके से हो सकता है, यानी कि कई बार हवा से उड़ करके चले जाते हैं, कई बार आपका कोई जीव होता है वो लेकर के जाता है, कई बार आपके मतलब कुछ अन्य चीज़ें होती हैं जिनके जरिए ये जो परागकण है ये यहाँ पहुँच जाता है। उसी में एक होता है चींटी, यानी कि अगर चींटियों के द्वारा इन परागकण को ले जाकर के यहाँ तक पहुँचाया जाता है तो इसे हम लोग क्या कहेंगे? तो इसे कहा जाता है मिर्मिकोफिली। क्या कहा जाता है? मिर्मिकोफिली। ऑप्शन फिलहाल के लिए बी हो जाएगा करेक्ट। देखिए, अगर जो आपका पॉलिनेशन है ये चमगादड़ के जरिए होता है तो इसे कहा जाता है क्लेरोटेरोफिली। ठीक है, अगर ये कीड़ों के द्वारा होता है तो इसे एंटेमोफिली कहा जाता है। अगर ये चिड़ियों के द्वारा होता है तो इसे आर्निथोफिली कहा जाता है। उसी प्रकार से अगर ये आपके होता है किसके द्वारा? चींटियों के द्वारा, तो इसे कहा जाता है मिर्मिकोफिली। तो ध्यान रखेंगे आप लोग, फिलहाल बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि डैश डैश ऊतक त्वचा के नीचे वृक्क के चारों ओर आंतरिक अंगों के बीच पाए जाते हैं। तो इसे हम लोग कहते हैं एडिपोज। जो आपके एडिपोज टिश्यू होते हैं ये आपके शरीर में हर जगह पर मौजूद होते हैं। ऑप्शन फिलहाल के लिए ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि इजराइल के साथ में अब्राहम समझौता नाम से शांति समझौता करने वाला अरब क्षेत्र का तीसरा देश कौन बना है? तो तीसरा देश आपका बना है यूएई। क्या नाम है इसका? यूएई नाम है। तो ऑप्शन फिलहाल के लिए डी हो जाएगा करेक्ट। तो मिस्र आपका पहला देश था जिसने इजराइल को मान्यता दी थी, उसके बाद में जॉर्डन दूसरा बनता है और फिर आपका यूएई है तीसरा देश। तो ध्यान रखेंगे डी होगा यहाँ पर करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य निर्वाचन आयोग का प्रावधान है? तो काफी महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा हमारे संविधान का जो अनुच्छेद दो सौ तिरालीस के है, इसमें आपको राज्य निर्वाचन आयोग के बारे में जानने को मिलेगा। ऑप्शन फिलहाल के लिए यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। तो देख सकते हैं स्टेट इलेक्शन कमीशन, ये आपको दो सौ तिरालीस के के में मिलेगा, बी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय रेलवे किस राज्य में दुनिया के सबसे लंबे रेलवे घाट पुल का निर्माण कर रहा है? तो ये जो आपका रेलवे पीर ब्रिज है ये बन रहा है मणिपुर राज्य में इजई नदी के ऊपर, और भारतीय रेलवे इसका निर्माण कर रही है। तो ऑप्शन फिलहाल के लिए सी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि समाधान के पीएच में क्या परिवर्तन होगा यदि इसकी हाइड्रोजन आयन सांद्रता बढ़ जाती है? आप सभी को पता होगा कि अगर किसी भी सॉल्यूशन का पीएच जीरो से सात के बीच में होता है तो इसका मतलब ये एसिडिक है। मैंने आपको बताया था कि जैसे जैसे हम लोग सात से नीचे आते जाते हैं वैसे वैसे जो आपकी एसिडिटी होती है वो आपकी बढ़ती जाती है, मतलब जो हमारा सॉल्यूशन है वो और ज़्यादा एसिडिक होता जाता है। यहाँ पर कहा गया है कि हाइड्रोजन आयन की सांद्रता बढ़ रही है। जाहिर सी बात है अगर हाइड्रोजन आयन की सांद्रता बढ़ेगी तो इससे जो हमारा सोल्यूशन है वो और ज़्यादा एसिडिक होगा, तो इससे आपकी जो पीएच वैल्यू है वो कम होगी। तो ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि यदि दो प्रतिरोध में समान विभवांतर मौजूद है तो वो आपके किस प्रकार से जुड़े हैं? जाहिर सी बात है अगर विभवांतर इसमें समान है, ये देखिए इस प्रकार से विभवांतर अगर समान है तो ये दोनों आपके समानांतर में जुड़े होंगे। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से सही विकल्प का चयन करिए। तो ये ग्रुप डी में पूछा गया प्रश्न है, थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा। पहले प्रश्न में कहा जा रहा है कि पेट में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल उत्पन्न होता है, बिल्कुल करेक्ट है। दूसरे में कहा जा रहा है कि अजीर्ण के दौरान यानी कि जब आपको इनडाइजेशन हो जाता है तो पेट अत्यधिक मात्रा में अम्ल उत्पादित करता है और इसके कारण दर्द और जलन होता है, बिल्कुल सही है। इस दर्द से मुक्ति पाने के लिए लोग क्षारों का उपयोग करते हैं जिन्हें हम लोग एंटी मतलब प्रति अम्ल कहते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। और प्रति अम्ल के रूप में मैग्नीशिया का दूध का यूज होता है, ये भी बिल्कुल सही है। यानी कि चारों ऑप्शन यहाँ पर हो जाएंगे आपके करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फेरस सल्फेट क्रिस्टल को टेस्ट ट्यूब में गर्म करने पर कौन सा उत्पाद बनता है? तो अगर हम लोग बात करते हैं उत्पाद की, तो यहाँ पर आपकी तीन के बजाय चार चीजें बनती हैं, फेरिक ऑक्साइड, पानी, सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राईऑक्साइड। तो सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। ये देख सकते हैं फेरस सल्फेट आपके पास में है, आपने इसको पहले यहाँ पर गर्म किया तो पानी के जो कण होते हैं मतलब अणु होते हैं ये निकल जाएंगे। फिर फर्दर आप इसको गर्म करेंगे तो फेरिक ऑक्साइड बनेगा, सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड, यानी कि तीन प्रोडक्ट आपके यहाँ पर, एक प्रोडक्ट यहाँ पर, तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि पक्षियों और सरीसृपों में मुख्य उत्सर्जन उत्पाद क्या होता है? यानी कि जो आपका उत्सर्जन उत्पाद होता है, जैसे आपने यूरिनेशन हम लोग करते हैं तो उसमें क्या आपका बाहर निकलता है? आप सभी को पता होगा कि मनुष्यों में यूरिया निकलता है, लेकिन अगर हम पक्षियों और सरीसृपों की बात करें तो इसमें निकलता है यूरिक एसिड। क्या होता है? Uric acid. तो ए हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। ये थोड़ा ध्यान से देखिएगा, जैसे कि आपके एक्वेटिक एनिमल हो गए, इसके अलावा जो आपके फिश वगैरह हो गए, इनका जो उत्पाद होता है ये अमोनिया होता है। मैमल्स की बात करें, स्तनधारी की बात करें, एम्फीबियन की बात करें, तो इन सब के द्वारा जो उत्पाद होता है उसमें यूरिया मिलेगा, जैसे हम लोगों में भी यूरिया होता है यूरिन में। उसी प्रकार से यूरिक एसिड की बात करते हैं तो ये आपके चिड़ियों में, रेप्टाइल्स में, कीड़ों में या फिर घोंघे वगैरह में देखने को मिलेगा। तो ये हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि इनमें से किसके द्वारा भारी जल की खोज की गई थी? तो भारी जल की अगर हम लोग बात करें, इसकी खोज की थी हमारे एच सी उरे ने। किसने? एच सी उरे के द्वारा इसकी खोज हुई थी। तो ऑप्शन फिलहाल के लिए बी हो जाएगा हमारा करेक्ट। तो ध्यान रखेंगे आप लोग, एच सी उरे के द्वारा 1934 में इसकी डिस्कवरी के लिए इनको पुरस्कार भी मिल चुका है। तो ऑप्शन फिलहाल बी हो जाएगा करेक्ट। एक प्रश्न घलुआ के रूप में भी कर लीजिए कि इनमें से कौन सा राजमार्ग दिल्ली को मुंबई से जोड़ता है? तो दिल्ली से मुंबई की अगर हम लोग बात करें तो ये जोड़ता है एन एच फोर्टी एट। ये ध्यान रखिएगा, मैं आपको नई जो नंबरिंग है उसके हिसाब से बता रहा हूँ। तो एन एच फोर्टी एट आपके दिल्ली को मुंबई से जोड़ता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दिल्ली से ये आता है मुंबई तक और फिर यही एन एच आपके मुंबई से आता है बेंगलुरु तक। तो चाहे आपसे दिल्ली से बेंगलुरु पूछा जाए या मुंबई से बेंगलुरु पूछा जाए, सारे एन एच का नाम है 48। क्लियर है? तो ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। तो इस प्रकार से आठवें मॉक टेस्ट को हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। वीडियो आपको कैसी लगी इसके बारे में कमेंट में जरूर बताइएगा। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत। और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत। और यहाँ तक वीडियो को देखा है तो कमेंट में टाइप करिएगा yes I can do it.